हेलो बच्चों, <clears throat> class 12 सब्जेक्ट हिंदी अलंकार कर रहे हैं हम। आज हम मानवीकरण अलंकार करेंगे। मानवीकरण अलंकार में जैसे कि स्पष्ट है इसके नाम से ही कि जब किसी भी पेड़ पौधे हैं, बादल हैं, कोई भी निर्जीव चीज़ है, उसमें सजीव को दर्शाया जाए, जैसे कि वो मानवीय मानवीय क्रियाओं का आरोप हो, जैसे कि ये सभी चीज़ें मनुष्य की तरह, मानव की तरह कार्य कर रही हैं। जैसे कि अब हम पढ़ रहे हैं फूल हंसे कलियाँ मुस्काई है तो ये निर्जीव नाम, लेकिन इन पे मानवीय क्रियाओं का आरोप है, तो इसलिए यहाँ पर मानवीय मानवीकरण अलंकार है। जैसे फूल हंस रहे हैं, कलियाँ मुस्कुरा रही हैं, तो ये केवल मनुष्य ही कर सकते हैं, इसीलिए यहाँ मानवीय मानवीकरण अलंकार है। फिर मेघ आए बड़े बंठन के सवर के, ये कविता भी आपने पढ़ी है, इसमें पूरी तरह से मान, पूरी कविता में मानवीकरण अलंकार है। मेघ में आसमान से उतर रही है संध्या सुंदर परी सी, धीरे धीरे यहाँ पर जो संध्या है उसको परी की तरह बताया गया है, उसकी तुलना एक सुंदर परी से की गई है जो निर्जीव है, लेकिन यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है। फिर उषा सुनहरे तीर बरसाती जयलक्ष्मी सी उदित हुई, तो यहाँ पर उषा का वर्णन किया गया है, एक नायिका की तरह बताया गया है उसको। फिर कि अतिशयोक्ति अलंकार है। अतिशयोक्ति अलंकार में जहाँ किसी गुण या स्थिति का इतना बढ़ा चढ़ाकर वर्णन हो कि वहाँ पर लोक मर्यादा का उल्लंघन ही हो जाए, यानी कि वो चीज़ हो ही नहीं सकती। अतिशयोक्ति बात जिसके विषय में कही जाए, जिसको कही जाए, जैसे कि अब देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने में गगन में जा रही है। यहाँ पर एक साकेत नगरी बताया गया है, तो उसका ऊंचा भवन की जो ऊंचाई के विषय में बताया गया है कि वह जो है इतनी ऊंची है कि जैसे कि आकाश से मिलने जा रही है। तो यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है क्योंकि यह हो नहीं सकता ना। फिर है हनुमान की पूंछ में लगने पाई आगी, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भागी। अब यहाँ पर हनुमान की वीरता का इतना वर्णन किया गया है, ये कहा गया है कि भी अभी आग भी नहीं लगी और लंका ही सारी जल गई। बताओ ऐसा कोई हो सकता कि आग लगने से पहले ही सारी लंका जल गई हो, तो यह हो नहीं सकता ना। तो यहाँ पर अतिशयोक्ति वर्णन है, इसलिए यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है। फिर है म्या कढ़त साथ ही म्यान ते असी रिपु तन से प्राण। अब यहाँ पर भी मतलब कहा गया कि म्यान निकलते ही शत्रु के प्राणों का निकलना, कि म्यान तो चलानी पड़ेगी ना, तभी वो जो है तलवार जो चलानी पड़ेगी तभी तो वो शत्रु गिरेंगे, बगैर चलाई शत्रुओं की मृत्यु हो सकती है? नहीं ना। तो फिर चेतक के विषय में कहा गया है कि आगे नदियाँ पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार। राणा ने सोचा इस पार, तब तक था चेतक उस पार। अब बताओ राणा जो चेत, जो राणा है वो तो इस पार सोचता ही रह गया कि नदी कैसे पार की जाए, तब तक तो चेतक ने नदी पार कर भी ली थी। तो यहाँ पर भी अतिशयोक्ति अलंकार है। फिर है, जिस वीरता से शत्रुओं का सामना उसने किया, असमर्थ हो उसके कथन में मौनी ने मौन वाणी ने साध लिया। अब यहाँ पर भी अतिशयोक्ति अलंकार है। अभिमन्यु की वीरता का अतिशयोक्ति वर्णन किया गया है। तारा सुतरनी धूरी धारा में लगत जिमी, धारा पर पा, पारावार यो हलत है। यहाँ पर भी जो है अतिशयोक्ति अलंकार है। अभी जो है एक और जो मैं बता देती हूँ वो है आपका, जैसे कि <clears throat> पति प्रस्थान सुनते ही मुद्रिका कंकण हो गई कि अब जो एक नायिका है उसके पति विदेश जा रहे थे, वह उसके विदेश जाने की बात सुनकर ही इतनी कमज़ोर हो गई कि उस इतनी कमज़ोर हो गई कि जो उसके हाथ में, जो उसकी उंगली में आने वाली अंगूठी थी वह उसके हाथ में आने लगी, यानी कि इतनी वह कमज़ोर हो गई। तो यहाँ पर भी अतिशयोक्ति वर्णन है। तो इस प्रकार से बच्चों आपके अलंकार जो है कंप्लीट हो गए हैं। अब हम दोबारा से सभी चैप्टर की रिवीजन करेंगे। आपको ये अलंकार अच्छे से याद करने हैं।